सभी बच्चों को नमस्कार। हम class tenth mathematics NCERT Hindi medium इसको डिस्कस कर रहे हैं। इसका चैप्टर वन है वास्तविक संख्याएँ, ठीक है। इसमें हमने एक्सरसाइज वन पॉइंट वन का इंट्रो, अंकगणित इंट्रो मतलब इंट्रोडक्शन, परिचय, अंकगणित के आधारभूत प्रमेय। एक और प्रमेय थी कि अगर कोई संख्या p जो है ए स्क्वायर को भाग करती है तो ए को भी करेगी, ठीक है। आज हम अपरिमेय संख्याओं से संबंधित जो एक्सरसाइज 1.2 है उसके कुछ एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे, फिर एक्सरसाइज पे आएंगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल है इसमें, एग्जाम्पल कहो या प्रमेय कहो, जो भी आप कहो, कि सिद्ध करना है कि √2 एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ये सिद्ध करना है। इसको सिद्ध करने के लिए हम एक कॉन्ट्रडिक्शन मेथड का यूज करते हैं। कॉन्ट्रडिक्शन मतलब होता है विरोधाभास, विरोध, विरोध मतलब जो हमसे कहेंगे सिद्ध करो हम उसका उल्टा मानेंगे। अगर हमसे कहेंगे सिद्ध करो अपरिमेय, हम कहेंगे नहीं परिमेय, ठीक है। तो हम इसको सिद्ध कैसे करेंगे? हम पहले ये बताने जा रहे हैं कि √2 एक परिमेय संख्या है, बाद में अपने तर्कों द्वारा हम ये सिद्ध कर देंगे कि हमने जो माना है वो गलत है, ठीक है। तो हमने माना कि √2 एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। आप जानते हैं परिमेय संख्या को ए अपान बी के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है। तो अतः √2 को क्या लिख सकते हैं? अतः √2 को लिखा जा सकता है ए अपान बी, जहां ए और बी क्या है, जहां ए और बी पूर्णांक हैं, पूर्णांक हैं। वैसे आप लिख दो सह अभाज्य संख्याएं हैं, ये थोड़ा सा टफ लगेगा वर्ड, इसलिए हम लिख नहीं रहे हैं। पूर्णांक हैं और यहाँ जो b है वो जीरो नहीं है, और a और b का वन के अतिरिक्त, वन के अतिरिक्त कोई भी उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, गुणनखंड नहीं है। बस यही चीज हम पकड़ेंगे। हमने ये माना है कि ए अपान बी जो लिखा गया है, जैसे आप ये थ्री अपान सिक्स नहीं लिखेंगे, काट पीट के वन अपान टू लिखेंगे, मतलब ये संख्या काट पीट के लिखी जाती है अपने लोएस्ट टर्म में, मतलब कोई भी गुणनखंड कॉमन नहीं है वन के अलावा, यानी केवल वन से कट सकती है। और जो संख्याएं, दो ऐसी संख्याएं जो केवल वन से कट सकती हैं वो सह अभाज्य संख्याएं होती हैं। तो कहीं कहीं लिखा होता है सह अभाज्य संख्याएं हैं। बस इसी वर्ड को हम पकड़ेंगे कि देखो हमने कहा था कोई भी गुणनखंड एक के अतिरिक्त नहीं है, और देखो यहाँ तो निकल आया, तो ये विरोधाभास होगा, ये कॉन्ट्राडिक्शन होगा। तो इसी से कह देंगे कि जो हमने माना है वो गलत है, ठीक। देखो ध्यान से, सावधान।
अब हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं, तो अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो root two b is equal to a होगा, कोई दिक्कत। अब इसमें दोनों पक्षों का वर्ग कर दो, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर तो यहाँ पर आएगा टू बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। यहाँ बात पकड़ में आई कि नहीं आई? अब देखो ध्यान से, ए स्क्वायर बराबर two into b square, a square को टू इंटू बी स्क्वायर लिखा गया है, इसका मतलब क्या होता है, ए स्क्वायर का गुणनखंड टू है, ये नोट कर लिया होगा, इसको हम रब करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ भाई, ए स्क्वायर को अगर किसी संख्या को आप दो चीज़ों के गुणा के रूप में लिख, लिख, लिखते हो तो गुणे वाली चीज़ उसका गुणनखंड होती है। तो आप क्या कह सकते हो कि अतः ए स्क्वायर का एक गुणनखंड टू है, कह सकते हो ना। यानी कि आप ये भी कह सकते हो कि जो ए स्क्वायर है वो दो से विभाजित हो जाएगा, ठीक है। और अभी आपको इसके पहले थ्योरम में कराई गई होगी, यहाँ पर पहले जस्ट पहले इसमें वीडियो पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा कि अगर गुणनखंड का मतलब ये संख्या इसको भाग करेगी, अगर दो ए स्क्वायर का गुणनखंड है तो दो ए का भी गुणनखंड होगा, अतः दो ए का भी गुणनखंड होगा। सही कहा मैंने, ये प्रमेय हमने प्रूव की है। तो इसका मतलब है कि दो को, ए को दो का कुछ गुना दो चार छः को लिखा जा सकता है। तो हमने ए को माना माना ए को हम क्या ले सकते हैं, टू के लिख सकते हैं, मान लेते हैं। नहीं समझे भाई, दो गुणित समथिंग ए स्क्वायर है तो दो गुणित कुछ करने पर ए स्क्वायर बना, मतलब दो ए का गुणनखंड हो गया। दो ए का गुणनखंड है तो दो ए सॉरी दो ए स्क्वायर का गुणनखंड हो गया, और दो ए स्क्वायर का गुणनखंड है तो दो ए का भी तो गुणनखंड होगा, नहीं होगा। और गुणनखंड का मतलब होता है कि ए को दो के गुणक के रूप में लिखा जा सकता है, तो हमने मान लिया ए को टू के लिखा जा सकता है। इस ए का मान उठाओ और समीकरण एक में रख दो, ए का मान समीकरण एक में रखने पर जब यहां रखोगे तो आएगा टू बी स्क्वायर बराबर ए को रखोगे टू के का स्क्वायर, तो टू बी स्क्वायर बराबर फोर के स्क्वायर, ये दो से काट दो तो बी स्क्वायर बराबर टू के स्क्वायर आ जाएगा, दो से कट गया। अब जरा ध्यान से देखिएगा, दो में किसी चीज से गुणा किया है तब बी स्क्वायर मिला है, इसका मतलब बी स्क्वायर का गुणनखंड एक दो हो गया, यानी अतः दो बी स्क्वायर का भी गुणनखंड है, का भी गुणनखंड है, और अगर दो बी स्क्वायर का होता है तो दो बी का भी होता है। ये खंड लिखा है, राइटिंग गंदी है जरा। तो दो बी का भी गुणनखंड है, बी गुणन खंड है, जो कि हमारे जो हमने माना है उसका विरोध है। हम आपने माना क्या है कि ए और बी का कोई भी कॉमन गुणनखंड नहीं है, केवल एक है। और अभी तो आप बता रहे हो कि दो ए का भी गुणनखंड है और दो बी का भी गुणनखंड है। तो आप लिखेंगे अतः ये हमारी जो कल्पना है, जो संकल्पना आपने की थी उसका विरुद्ध है, ये हमारी कल्पना के विरुद्ध है। आप लिखेंगे अतः गुणनखंड है जो कि हमारी कल्पना के विरुद्ध है, हमारी कल्पना के विरुद्ध है। किसी का नाम कल्पना हो ना समझ लेना, विरुद्ध है। हमने कल्पना क्या की थी? हमने कल्पना की थी कि √2 एक परिमेय संख्या है, इसको ए अपान बी के रूप में लिखा जा सकता है, और जहां ए और बी पूर्णांक हैं, बी जीरो नहीं है, और दोनों में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, मतलब केवल एक से वो कटेगा। अभी तो एक दो इसका फैक्टर हो गया, इसका भी दो फैक्टर हो गया, तो अतः √2 एक अपरिमेय संख्या है, √2 एक अपरिमेय संख्या है। समझ में आई बात नहीं आई? इसी लैंग्वेज को मानते हुए हम कुछ क्वेश्चंस लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद रूट थ्री के बारे में बात करेंगे, तब तक एंजॉय करिए।